नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin kumar. क्या उत्तर प्रदेश में योगी बनाम मोदी का खुला खेल शुरू होने वाला है? पूछा जा रहा है कि क्या उत्तर प्रदेश में भाजपा की दुर्गति yogiadityanath का ट्रेलर है, और अगर ऐसा है तो फिर पूरी पिक्चर क्या होगी और वो रिलीज कब होगी? लखनऊ से लेकर दिल्ली तक की सियासत में यह चर्चा गर्म है। देखिए, लोकसभा का चुनाव गुजर जाने के बाद से भाजपा उत्तर प्रदेश में बुरी तरह उबल रही है। करारी हार का ठीकरा फोड़ने के लिए पार्टी में सिर ढूंढे जा रहे हैं और निशाने पर हैं मुख्यमंत्री yogiadityanath. पूछा जा रहा है कि क्या आम आदमी पार्टी के कैदी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ठीक कहा था कि सत्ता में आने के बाद yogiadityanath की कुर्सी खतरे में आ जाएगी? क्या दिल्ली से उत्तर प्रदेश के लिए कोई नया मुख्यमंत्री ढूंढा जा रहा है? ये सारे सवाल हैं। उत्तर प्रदेश में सिर्फ फुटव्वल का ऐसा सिलसिला शुरू हुआ कि पूछिए मत। एक एक करके उम्मीदवार अपनी रिपोर्ट भेज रहे हैं दिल्ली और सब कह रहे हैं कि उसे आस्तीन के सांपों ने हराया, गद्दारों ने हराया, हमारी पीठ में अपनों ने ही खंजर भोंका। आस्तीन के सांप और गद्दार जैसे शब्दों का इस्तेमाल मैं अपने मन से नहीं कर रहा साहब। केंद्रीय संगठन को जो रिपोर्टें भेजी जा रही हैं उनमें इन शब्दों का धड़ल्ले से इस्तेमाल हुआ है। अब घूम फिरकर सबकी नजरें गोरखपुर मठ के मठाधीश की तरफ मुड़ रही और ये हमला बोलने वालों में केवल हारे हुए लोग नहीं हैं, वो भी हैं जो जैसे तैसे जीते हैं। जैसे उन्नाव से लगातार तीसरी बार जीत दर्ज करने वाले साक्षी महाराज ने इस बार जीत का अंतर कम होने के पीछे भीतरघात को जिम्मेदार बताया है। उन्होंने कहा कि पार्टी के अंदर काम करने वाले कुछ गद्दारों और आस्तीन के सांपों की वजह से वोट कम हो गए। वैसे कमाल की बात तो यह है कि खुद नरेंद्र मोदी बनारस से जैसे तैसे जीते हैं, तो वो किसको अपनी रिपोर्ट दे। खैर, वापस मुद्दे पर आते हैं। भाजपा में एक बहुत बड़ी जमात ऐसी है जो आस्तीन के सांप या सांपों की तलाश कर रही है। इस जमात में चुनाव लड़ने वाले हैं, चाहे वो जीते या हारे, संगठन के लोग हैं जिन्होंने चुनाव लड़वाया, कार्यकर्ता हैं, भाजपा के समर्थक हैं, पार्टी से बाहर के लोग भी हैं। तो कुल मिलाकर सरकार बन जाने के बाद भी खलबली बहुत जबरदस्त वाली मची हुई है और दहशत ऐसी है कि कोई नहीं बोल रहा कि इस पूरे चुनाव में सबसे ज्यादा जानलेवा साबित हुआ मोदी की गारंटी। उत्तर प्रदेश की जनता ने मोदी की सारी गारंटियों का सुखौता बना के बोयाम में बंद कर दिया। यह मामला इसलिए भी बहुत गंभीर हो गया है कि मोदी की गारंटी की पीठ पर सवार बीजेपी के सात केंद्रीय मंत्री और उन्नीस मौजूदा सांसद चुनाव हार गए।
मोदी ने सबसे ज्यादा मंत्री यूपी से ही बनाए थे, इस बार भी सबसे ज्यादा है। और इसमें कई तो इतने कद्दावर थे कि पूछिए मत। स्मृति ईरानी हार गई, डिप्टी सीएम रहे महेंद्रनाथ पांडे हार गए, साध्वी निरंजन ज्योति हार गई, amitshah के जूनियर मिनिस्टर अजय मिश्रा टेनी हार गए, कौशल किशोर हार गए, भानु प्रताप वर्मा हार गए, संजीव बालियान हार गए पश्चिमी उत्तर प्रदेश वाले। इसके अलावा रामपुर, आजमगढ़, आंवला, सीतापुर, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, बस्ती, मछली शहर, संत कबीर नगर, बांदा, धौरहरा, कन्नौज, कौशाम्बी, एटा, इटावा, फैजाबाद, हमीरपुर, सलेमपुर के सांसद भी अपनी सीट नहीं बचा सके। अब सपा कांग्रेस के हाथों मिली झन्नाटेदार शिकस्त के बाद हारे जीते उम्मीदवारों ने संगठन को रिपोर्ट भेजने शुरू कर दी है। इन रिपोर्टों में आस्तीन के सांप और गद्दार जैसे शब्दों का खूब इस्तेमाल हुआ है। हारे हुए केंद्रीय मंत्रियों ने भी हार का ठीकरा पार्टी के नेताओं पर ही फोड़ना शुरू कर दिया कि भाजपा ने भाजपा को हरा दिया। अब तक 12 से ज्यादा उम्मीदवारों ने पार्टी हाईकमान को रिपोर्ट भेजी है। इन रिपोर्टों में कहा गया है कि हमें तो अपनों ने हरा दिया साहब, वरना हमारा बेड़ा पार निकल गया था। कुछ रिपोर्टों में यह भी कहा गया है कि पार्टी ने आंख मूंद कर जो टिकट बांटा वो हमको ले डूबा। jpnadda और amitshah को लगता था कि मोदी के नाम पर खंभे को भी खड़ा कर देंगे तो चुनाव जीत जाएंगे, लेकिन जनता ने ऐसे खंभों को उखाड़ कर फेंक दिया। तमाम ऐसे सांसद हैं जिनके खिलाफ माहौल को देखते हुए स्थानीय कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने उनको टिकट नहीं देने की गुजारिश की थी, क्यों लड़ा रहे हो इनको, लेकिन उनकी सलाह मशवरों को नजरअंदाज कर दिया गया। नतीजा, नाराज पार्टी कार्यकर्ता घर बैठ गए। सामने आया है कि टिकट बंटवारे को लेकर कई सीटों पर भीतरघात की आग सुलगने की खबर दिल्ली भाजपा मुख्यालय चढ़ते चुनाव के समय ही पहुंचने लगी थी, लेकिन प्रदेश संगठन लगातार इसको दबाता रहा। इसको गंभीरता से लेने की बजाय, ऊपर के नेताओं को इस पर सोचने के लिए कहने की बजाय घर में लगी आग पर ही छींटे डालता रहा और हालत यह हो गई कि बड़े-बड़े चेहरे धूल में मिल गए। अब जिन बड़े चेहरों को हार मिली है उन्होंने प्रदेश भाजपा के नेताओं पर हार का ठीकरा फोड़ना शुरू कर दिया। साक्षी महाराज तो जीत गए, लेकिन केंद्रीय मंत्री रही साध्वी निरंजन ज्योति फतेहपुर से हार गई। उन्होंने अपनी रिपोर्ट में कहा कि उनकी हार का कारण पार्टी के अंदर के कुछ लोगों की भीतरघात है। इसी तरह मोहनलालगंज सीट से हारे राज्य मंत्री रहे कौशल किशोर भी दिल्ली भेजी गई अपनी रिपोर्ट में कहते हैं कि पार्टी कार्यकर्ताओं ने ही उनकी कब्र खोद डाली। रामपुर से हारे घनश्याम सिंह लोधी लिखा, मुझे बाहर वालों से ज्यादा अंदर के लोगों ने हरा दिया, कुछ नेताओं ने बिल्कुल सहयोग नहीं किया। श्रावस्ती सीट राम जन्मभूमि ट्रस्ट के प्रमुख नृपेंद्र मिश्रा के बेटे साकेत मिश्रा भी मुंह के बल गिरे। वहां से भी रिपोर्ट भेजी गई है कि स्थानीय पार्टी नेताओं ने एक पूर्व सांसद और प्रभावशाली भाजपा नेता ने ब्राह्मण और कुर्मियों सहित पार्टी के कोर वोटर से पार्टी के खिलाफ वोट करवाया।
लालगंज सीट से हारने वाली भाजपा उम्मीदवार नीलम सोनकर ने भी अपनी हार के लिए स्थानीय पार्टी पदाधिकारियों के भीतरघात को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि पार्टी संगठन को पता है कि कुछ नेताओं ने सपा उम्मीदवार की मदद की, लेकिन वो देखते रहे। इसी तरह गाजियाबाद के लोनी से बीजेपी विधायक नंदकिशोर गुर्जर ने आरोप लगाया कि पार्टी के अंदर के लोगों ने बैठकर रणनीति के तहत योजना बनाकर बीजेपी को हराया। केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल मिर्जापुर लोकसभा सीट से तीसरी बार जीत तो गई, लेकिन उनके करीबियों का कहना है कि भाजपा के कार्यकर्ता अंदर ही अंदर उन्हें हराने की कोशिश करते रहे अंत अंत तक। मेरठ से जीतने वाले arungovil तो चुनाव के बाद ही इशारों में अपने खिलाफ साजिश की बात कह चुके थे, हालांकि जीत गए, बहुत मामूली अंतर से जीते। मुजफ्फरनगर सीट पर तो खुद भाजपा के पूर्व विधायक संगीत सोम ने संजीव बालियान को सबक सिखाने का ठेका उठा लिया था। इसी तरह बांदा के उम्मीदवार आर के पटेल बस्ती, बाराबंकी, फैजाबाद, सुल्तानपुर, इलाहाबाद, कौशाम्बी, बदायूं, सीतापुर, इन जगहों से भी रिपोर्ट गई है कि खुद भाजपा के कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने modi की गारंटी के हाथी पर बैठकर त्रिशूल भांज रहे मठाधीशों को रौंद डाला। खीरी, मुजफ्फरपुर और फतेहपुर जैसी कई सीटों से रिपोर्ट भेजी गई है कि स्थानीय विधायक और पार्टी पदाधिकारी प्रचार के लिए घर से निकले ही नहीं। अब सवाल है कि इतने बड़े पैमाने पर जो भीतरघात की इंजीनियरिंग की गई, उसका एग्जीक्यूटिव इंजीनियर कौन था और वो ऐसा करके किसको अपनी ताकत का एहसास कराना चाहता था? नरेंद्र मोदी को, amitshah को, या फिर अध्यक्ष jpnadda को? और इससे उस इंजीनियर को क्या फायदा होने वाला था? सूत्रों का कहना है कि भीतरघात की इतनी सारी शिकायतों के बाद से modi शाह की त्योरियां चढ़ी हुई हैं। jpnadda ने बंद कमरे में करीब दो घंटे तक एक बैठक की है और इसके बाद प्रदेश संगठन से भीतरघात करने वालों को चिन्हित करके एक-एक बूथ की रिपोर्ट मांगी है। और इसी के बाद से मुख्यमंत्री yogiadityanath को लेकर तरह-तरह की चर्चाएं शुरू हो गई। और इसमें सबसे बड़ी चर्चा यह है कि क्या अब भाजपा के भीतर खुलकर modi बनाम योगी का खेल शुरू होने वाला है, और अगर ऐसा है तो इसका अंजाम कौन लिखेगा, योगी लिखेंगे या modi लिखेंगे? इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए, घंटी जैसी आकृति, लाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। हमारा ट्विटर हैंडल है Article19_India और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट। नमस्कार।